हेलो दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने यूटूब चेनल हसी इंफोर्मेशन में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे मेट्रियल सेप्टी डाटा सीट जिसको हम MSDS बोलते हैं तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि MSDS क्या होता है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले देखेंगे MSDS क्या होता है MSDS is a document that contains information on the potential hazard and how to handle safely with the chemical or hazardous substance MSDS एक document होता है जो किसी भी chemical या hazardous substance के जो potential हजार होते हैं उसके बारे में हमको information देता है कि उस chemical को कैसे safely handle करना है तो generally MSDS किसी भी chemical और hazardous substance के जो potential हजार होते हैं उसके बारे में हमको information देता है कि उसको कैसे safely handle करना है कभी भी आप market से कोई भी chemical या hazardous substance खरीद रहे हो तो आपको ध्यान रखना होगा कि उस supplier से आपको उसका MSDS लेना चाहिए जिसको material safety data sheet बोलते हैं उसमें क्या होता है उस chemical का क्या potential हजार है और उसको कैसे safely handle करना है यह सब सारी details उसमें mention रहता है तो यूज करने से पहले उस MSDS को आपको पढ़ना चाहिए उसके बाद उसको यूज करना है उससे आपको पता लगेगा कि उसके अंदर कितनी potential हजार है उस chemical के अंदर और हमको क्या-क्या सवधानी लेके उसको यूज करना चाहिए आप इस figure में देख पा रहे हैं यहाँ पर जो यह है और इसमें इस देख पा रहे हैं कि यह जो figure दिया है इसमें health हजार दिया है कुछी जिसमें mention रहती है कि इसका क्या हजार है इसको कैसे safely handle करना है लेकिन जो आप MSDS पढ़ेंगे उसमें deep information रहता है किसी भी chemical का यह हजार सबस्टांट के बारे में information उसमें रहती है तो आई होब कि अब समझ गें MSDS क्या आता है सिंपल सा है कुछी भी chemical यह सब्स्टांट जो ज्यादे हाजार सो उसके बारे में हमको information देता है कि उसको कैसे safely handle करना है तो थेंक्यू सो मच फो वाचिंग माई वीडियो